हेलो प्यारे दोस्तों, फिर एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो सेशन में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि बिहार डीएलएड 2024-2026 के सेशन के सेकेंड मेरिट लिस्ट का डेट आउट हो चुका है ना। और ये देख सकते हो, ये बिहार बोर्ड की तरफ से नोटिफिकेशन निकाला गया है ऑफिशियल, और इसमें बताया गया है कि आप लोग का सेकेंड मेरिट लिस्ट कब आएगा, एडमिशन कब होगा, स्लाइड अप क्या होगा, है ना। चलिए मैं एक एक पॉइंट को आपको विस्तार से बताता हूँ, ठीक है ना। तो देख सकते हो ये बिहार बोर्ड की तरफ से आज ये नोटिफिकेशन दिया गया, ठीक है ना। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्या लिखा है, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना, ठीक है ना। और यहाँ पे दे दिया है आपको दो सौ छियासठ है ना, दो हज़ार चौबीस, ठीक है ना। बाकी आपको चाहो तो इसको विस्तार से आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है ना। चलिए मैं सीधे आते हैं मुद्दे की बात करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्या लिखा है फर्स्ट में, द्वितीय चयन सूची जारी होने की तिथि, ठीक है ना। तो यहाँ पे बताया गया बिहार बोर्ड की तरफ से कि आप लोग का सेकेंड मेरिट लिस्ट है ना कब आ जाने वाला है, दो अगस्त को आ जाने वाला है, ठीक है। फिर उसके नीचे देखेंगे क्या लिखा है, आवेदकों को द्वितीय सूचना पत्र है ना आ, कब आ जाएगा, दो आठ दो हज़ार चौबीस, दो अगस्त को आ जाएगा, ठीक है ना। आइए नीचे देखते हैं। तो आप लोग तीसरा पॉइंट में देख सकते हो क्या लिखा है, नामांकन की अवधि है ना। जब सेकेंड मेरिट लिस्ट आप लोग का दो अगस्त को आ जाएगा तो इस है ना मतलब मेरिट लिस्ट के आधार पे आप लोग का एडमिशन तीन अगस्त से लेकर के सात अगस्त के बीच ले लेनी है, ठीक है। और इसके आगे देखिए क्या दिया है, फिर इसके आगे दिया है आवेदकों के द्वारा नामांकन के पश्चात स्लाइड अप की प्रक्रिया के लिए ऑनलाइन आवेदन की अवधि है ना। जो बच्चे कॉलेज से संतुष्ट नहीं होंगे, ठीक है ना, तो ये बच्चे क्या कर सकते हैं, स्लाइड अप कर सकते हैं, ठीक है ना। कब तक कर सकते हैं, तो तीन अगस्त से लेकर के सात अगस्त के बीच में वो स्लाइड अप भी कर सकते हैं एडमिशन लेने के बाद, ठीक है। स्लाइड अप करने से आपका जो ऊपर वाला कॉलेज होगा ना लिस्ट में ऊपर से आ सकता है कोई भी कॉलेज, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक दो तीन चार कुछ भी है, ठीक है ना। मान लीजिए आपको चौथा कॉलेज मिला अभी फिलहाल, ठीक है। अगर आप स्लाइड अप करेंगे तो एक दो तीन ऊपर से कोई कॉलेज आपको मिल सकता है, ठीक है, बाकी नीचे से नहीं मिलेगा, ठीक है। आइए पांचवा पॉइंट देखिए क्या लिखा है, प्रशिक्षण संस्थान द्वारा पोर्टल पर लॉगिन कर अंतिम रूप से सीट है ना अपडेशन किया जाना है। कब किया जाना है, कब तक किया जाना है, आठ अगस्त तक कॉलेज को बताना पड़ेगा कि उन कॉलेज में कितने बच्चों का एडमिशन हो गया, कौन कौन से बच्चे एडमिशन ले लिए हैं, कितने सीट खाली है, वो आपको बिहार बोर्ड को बताना पड़ेगा। ये कॉलेज का काम है, कॉलेज कर लेंगे, ठीक है ना। फिर छठा पॉइंट में देखिए क्या लिखेंगे, जिस विद्यार्थी का चयन प्रथम एवं द्वितीय चयन सूची में कहीं भी नहीं हुआ है उसके लिए नया विकल्प भरने अथवा पूर्व के विकल्प में परिवर्तन करने की अवधि है ना, क्या बताया गया उसके आगे देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, दस आठ दो हज़ार चौबीस तक है ना। जिन बच्चों को फर्स्ट में नाम नहीं आया, अब किसी कारणवश अगर उनका नाम सेकेंड में भी नहीं आएगा तो ये बच्चे क्या करेंगे, दस अगस्त को क्या करेंगे ना, वो अपने कॉलेज को क्या करेंगे ना ऊपर नीचे कर सकते हैं ना, मतलब कॉलेज को जैसे मान लीजिए ऊपर नीचे कर सकते हैं ताकि उनका थर्ड राउंड में आ सके नाम, ठीक है। फिर इस बात को आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में मुझे यही बताना था कि आप लोग का सेकेंड मेरिट लिस्ट जो है ना दो अगस्त को आ सकता है, ये बिहार बोर्ड की तरफ से बताया गया है, और जिनका भी नाम आ जाएगा वे लोग तीन अगस्त से लेकर सात अगस्त के बीच में ले लेंगे, ठीक है। और स्पॉट राउंड के बारे में क्या होता है मैं इसको ना आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही रहेगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और साथ में आप लोग चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय, टेक केयर।